टौप फई बेस्ट फाइब जी फोन अंडर 15,000 रूपेज तो हेलो दोस्तों स्वागत आपका फिर चो एक नए वेडियो पे अगर आपका बजट अभी के टैम पे 15,000 के आसपास में है और आपको इस बजट में एक अच्छा बढ़ा है स्मार्ट फोन चाहिए तो ये वीडि में जानना चाहते हैं तो वीडियो को बिना इस कीप के लास्त तक जरूर देखिएगा तो चलिए बिना चिसी देरी के वीडियो को करते हैं स्टार्ट और हां मैंने आपके लिए सभी फोन को रहां के कर दिया है नंबर पांच वाले फोन से स्टार्ट करेंगे और घटते घटते नंबर एक तक जाएंगे तो लिस्ट ये पांचवे नंबर पे आता है रेडमी के तरब से रेडमी 2L 5G अगर आपको अभी के टैम पे 12,000 के बज का प्रोटेक्शन मिल जाएगा 90 हर्ट का रिप्रेस रेट एंड 240 हर्ट का टॉस अंप्लिगेट भी आ गया है और साथे 500 नीट्स का ब्राइटनेस भी है रिप्रेस ठीक है एंड डिस्प्ले सही मिलेगा अब कैमरा की बात करेंगे तो इस फोन के बैक साइड दो ही कैमरा मि कर पाएंगे 30 एक पर खासकर के प्राइमी कैमरा ही स्कॉन का बेटर मिलेगा बास्की कैमरा एवरेज का है पर्फॉर्मेंस की बात करेंगे तो इसमें क्वालकम स्नेब्रेगन 4 Gen 2 वाला प्रोसेसर मिलेगा जो की 5D प्रोसेसर है एंड 4 एनम पर बना हुआ है और 4 लग पलस सब्सक्राइब का चार्जर है तो बात करेंगे तो इसमें 8GB का इंड 255GB का इंडरनल इस्टोरेज मिलेगा और बिल्ड क्वालेटी की बात करेंगे तो इसपोन का बना हुआ है एंड प्लास्टिक का ही फ्रेम है 8.2 mm का ठीकनेस है एंड 299 गरानी स्टोन का वेट है तो बि IP53 रेटिंग के साथ आता है यूजर इंटरफेस की बात करेंगे तो यह फोन MIY14 के साथ आता है जो कि Android 13 पर बेस्ट है अब आये फाइनली बात कर लेते हैं इस पोन का प्राइज जिगतों इस पोन का टॉप वेरेंट का प्राइज आने के 8256 वाले वेरेंट का प्राइज फिलाल के टाइम पे साथ 15,000 रुपया है इस पोन का अचार 128 आता है एंड 628 वाला वेरेंट भी आता है जो कि आपको 15,000 के अंडर में ही मिल जाएगा आप चाहे तो चेकाउट कर सकते हैं तो 15,000 के अंडर में आने वाला यह है एक सही स्मार्टफोन है अगर आप इस फोन क 5G को भी ले सकते हैं अगर आपको अभी के टैम पे 12-13 अगर के बज़ट में के अच्छा बढ़ियां 5G फोन चाहिए तब आप इस पोन की द्रब देख सकते हैं क्या इस स्पेसिफिकेशन के साथ यह फोन आता है तल यह देखते हैं तो इसमें 6.67 इसका फूल सुपर एमोलेट डिस्प्ले मिलेगा जो कि पंच होल डिस्प्ले है इसमें 120 हर्ट का यह रिफ्रेश रेक एंड 240 हर्ट को टॉस्टेंपली ग्रेट भी आ गया है 1200 लीट्स का पिक ब्राइटनेस मिलेगा एंड इसके ओपर पॉरनिंग गोड़ी लागलास का प्रोटिक्शन डिस्प्ले के मामले में यह फुन काफी बहतर है इसले बढ़िया मिलेगा एंड स्मूथनेस ब्राइटनेस अगरा सब कुछ अच्छा है अब कैमरा की बात करेंगे तुसमें त्रीपल कैमरा सेट अप मिलेगा मैं कैमरा पोट की 8 मेगा पिक्सल का है सिकेंड कैमरा अल्ट् अब बैटरी की बात करेंगे तुसमें पांच जरे मिलेगा जो कि सपोर्ट करका 33 वार्ड का चार्ज रखो एक गंटा में सावा एक गंटा में आपके फोन को फूल चार्ज करके दे देगा यह चार्जर रैम इस्टोरेज की बात करेंगे तो इसमें 6GB का एंड़ 128GB का इंटर्नल इस्टोरेज भी लेगा और आप इसमें 1TB तक का मेमोरी को लगा भी सकते हैं इसके अलबाब सब्सक्राइब सब्सक्राइब को फाइदा नहीं है तो 15,000 के अंडर में आने वाला यह इच्छा बढ़े हैं अगर आप इस फोन को लेना चाहिए तो ले सकते हैं अब चलिए वीडियो में थोड़ा सागे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं अपने लिश्ट का अगला फोन का लिश्ट के सब्सक्राइब के साथ प्लास्टिक बोड़ी के साथ यह फ्रेम दिया गया है 7.8 mm का ठिकनेस है और एक सब्सक्राग्रामी स्टोन का वेड है वेड और ठिकनेस काफी कम है और डिजाइन वगरा को देख लीजेगा अपने एकोर्डिंग हाइपी 54 का रेटिंग मिलेगा 3.5 mm वाला हेड़फोन जर्ग भी दिया गया है अब डिस्प्ले की बात करेंगे तो इसमें 6.3 8 इंची का फूल एचडी पलस एमोलेट डिस्प्ले मिलेगा जो की वाटर ड्रोप नोज के साथ आता है इसमें 90 हर्ट का रिफ्रेस रेट एंड 360 हर्ट का टरसेंपली रेट भी आ गया है और तेरो सुनिट का पिक ब्राइटनेस है जो की काफी जादा है तो डिस्प्ले बढ़िया मिल अब बात करेंगे तो इसमें प्राइट चाहिए जो की दो मेगा पिक्सल का है अब आगे पीछे दोनों ही कैमरा से टेनेटी पी पर वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएंगे ठकती है इसमें 4K रिकॉर्डिंग का उप्सन नहीं मिलेगा नहीं अल्त्रा वाइड कैमरा है बात करते हैं स्कॉर्ण का परफॉर्मेंस का तो गाइस इसमें क्वालका में स्नैब्रेगन 695 वाला प्रोसेसर मिलेगा जो की 5G प्रोसेसर है और लगबक 4 लाग पला संतू की स्कूर भी है 15-16 वाली स्कॉर्ण में अगर यह प्रोसेसर मिल रहा है तो यह चीज़ खराब न प्रोसेसर में 6GB करें और 128GB का इंटर्नली स्टोरेज मिलेगा यह इस फोन का बेस वरियंट है और इसका प्राइस किलाल के टाइम पे 15,900 रोपया है एमेज़ून पर उस टाइम पहले इस फोन का बेस वरियंट का प्राइस तोवदा हजार रोपया था बट अभी के टाइम थोड़ा सा बढ़ गया है बट कोई नी 15-16,000 के बज़ट के हिसाब से भी यह है कि स्मार्टपून है अब चलिए वीडियो में थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं अपने लिस्ट गागला फोन का अभी तो लिस्ट के सिकेंड नमबर पे आता है सैंसेंग प्लास्टिक के साथ आता है तो यह फोन प्लास्टिक बॉड़ी के साथ आता है प्लास्टिक प्लास्टिक का फ्रेम दिया गया है 8.8 mm का ठीकनेस है एंड 208 ग्राम का वेड है डिजैन वेगरे को देख लीजिए आप अपने हिसाब से इसमें 3.5 mm दाला जैक मिलेगा हाइडिरेट लोड़ भी दिया गया है मतलब आप सिर्फ जो सिंग एक मेमोरी साथ तो इसाथ लगा पाएंगे सेक्यूर्टी के लिए स इसमें 6.5 इंची का फूल HD प्लस AMOLED डिस्पले मिलेगा जो की वाटर ड्रोप नोज के साथ आता है इसमें 120 हर्स का इसरेट एंड 240 हर्स का टर्स एंपली रेट भी आ गया है 1000 नीट्स का पीक ब्राइटनेस मिलेगा एंड इसके ऊपर कोरनी गोडिलागला इस पाइप का प पिक depende camera 4 सपोर्के चार पाएंगे ठटी है तरke डियलए कोन उसका है और के मामले में भी यह और पर्फोर्मेंस की बात करेंगे जिसमें प्रोसेसर तहीं है बड़ा सा बैटरी मिलेगा जो कि सपोर्ट करता है 25 वाइट का चार्डर को और आप इसमें वान टीवी तक का मेमोरी को लगा भी सकते हैं तो आईए पाइनली बात कर लेते हैं तो अब चलिए वीडियो में थोड़ा सागे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं अपने लिश्ट का अगला फोन का अब तो लिश्ट में आखड़ी बेस्ट स्मार्टफोन आता है मोटो के तरब से मोटरोला जी 54 5G गाईस 15,000 के बज़र में आने वाला सबसे बेस्ट 5G स्मार्टफोन है यह अगर आपको 15,000 के बज़र में किलीन यू आई के साथ आने वाला एक अच्छा बढ़ियाई स्मार्ट स्मार्टफोन चाहिए तब आप इस फोन की तरब देख सकते हैं या फिर अगर आपको एक अच्छा ओल राउंडर टाइप का बेस्ट स्मार्टफोन चाहिए तो इस चीज के लिए भी यह फोन आपके लिए च्छोप्सन हो सकता है घर क्या कुछ स्पेसिफिकेशन के साथ फोन आता है चलिए देखते हैं तो पहले स्टार्ट करते हैं स्पोन का डिस्प्ले से ही तो इसमें 6.5 इंची का फूल एचबी प्लस पंच होल एलसी डिस्प्ले मिलेगा इसमें 120 होट्स का ये रिफ्रेस रेट एंड टूफोटी होट्स का टॉस्टार्स टैंप्लिंग रि और 560 लीड्स का ब्राइटनेस भी है कि स्मूथनेस लगरा बढ़िया मिलेगा एंड ब्राइटनेस भी ठीक है अब कैमरा की बात करेंगे तुसमें डूएल ब्रियर कैमरा सेटप मिलेगा मैं कैमरा पचास मेगा पिक्सल का है सिकेंड कैमरा अल्ट्रा वाइड कैमरा है जो मेडिया के डैमेंश की 7020 वालाइक इसाफ पावर्फुल फाइब प्रोसेशर मिलेगा जो कि 6 मैनोमेटर के टेक्सर पर बना हुआ है और लगबग फाड़िक चार वाक्त क्यास पासां तूट्वी स्कूर है प्रोसेशर जोहरा पावर्फुल मिलेगा एंड स्कूर भी ज्य प्रोसेशर मेंश का बैकरी मिल रहा है तब अच्छा का सब बैकप देगा रहनी स्टोड़ेज की बाद की रहा है इसमें 12GB का इंटरनल स्टोड़ेज मिलेगा और आप तो वन टीवी तक का मैमोरी को इसमें लगा सकते हैं बिल्ड क्वालिटी की बात की जाए तो यह फोन बोडी के साथ आता है प्लास्टिक का बैक प्लास्टिक का फ्रेम दिया गया है 192 ग्राम वेट के साथ आता है एंड 8.89 mm का थिकनेस है इसमें 3.5 mm वाल अजेक्ट मिलेगा हाइबिरेज लोड भी दिया गया है जिससे आप दो सीम्याक्तर एक सीमें एक मेमोरी का तो एक सब्सक्राइब कर सकते हैं तो आज के लिए बस इतना ही वीडियो कर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और इस सही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं तो मिलते हैं फिर किसी अगले वीडियो के साथ